हेलो फेंट्स एंड वेलकम बैक टो चिकीज बाइलोजी अनादर वीडियो टूटोरियल इन दिस वीडियो टूटोरियल आई एम गोईंग टो डिसकस बाइयो टेकनोलोजी कोर्स इन आई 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 टी खड़कपूर थुरू गेट आज हम लोग बात करेंगे कि आप लोग आ टेकनोलोजी के कोर्स कर सकते हैं जयत के तुरू बहुत सारे स्चिझ भिपशंग कर सकते हैं या ओहां पे उनको कौन-कौन से कोर्स और एक पर्टीक्लर ऊौफर्टी एंग तो आज हम लोग अपनी इस वीडियो में बात करेंगे कि IIT खड़कपूर बाय टेकनोलोजी से रिलेटिड कौन-कौन से courses आप लोगों को offer करती है ठीक है और by technology से related जितने भी courses आप लोगों को IIT खड़कपूर offer करती है वो हम लोग अपनी इस वीडियो में डिसकस करेंगे और by technology से related या by technology से जो connected courses हैं IIT खड़कपूर में हम लोग उनके बारे में भी बात करेंगे बहुत सारे students जो हैं जब apply करते हैं तो वो confused रहते हैं कि उनको किस एक course के लिए अगर वो biosciences और bio engineering department में apply कर रहे हैं तो किस एक particular course के लिए उनको वहाँ पे apply करना चाहिए और वो सारे students ने comments में भी मुझे बोला है कि सर ये particular जो एक IIT है ये बायो टेक्नोलोजी या बायो साइंसिज बायोंजिंग डिपार्टमेंट में कौन-कौन से course offer करता है तो उनको ये problem वहाँ पे रहती हैं और वो सही से वहाँ apply भी नहीं कर पाते हैं तो आज हम लोग अपने इस वीडियो में IIT खड़कपूर के बारे में बात करेंगे और अपनी जो आने वाली वीडियोस हमारी होंगी उनमें हम लोग particular एक-एक IIT के बारे में हम लोग सोरी discuss करेंगे जैसे इस वीडियो में IIT खड़कपूर नेक्स वीडियो में किसी अधर IIT के बारे में लोग discuss करेंगे तो अगर आप लोगों ने अब तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो first of all आप लोग चैनल को subscribe कर लें चुकि जो next वीडियो आएगी उस वीडियो का आप लोगों को नोटिफिकेशन वहाँ मिल जाएगा अगर आप लोगों ने चैनल को वहाँ पर subscribe कर रखा है तो तो friends हम लोग start करते हैं जैसे मने बताया कि हर एक IIT में बायो sciences और बायो engineering department होता है ठीक है तो इस department में बहुत सारे बायो sciences बायो engineering से related courses चलते हैं वहाँ पर रन होते हैं ठीक है और बायो technology भी इसी department में आता है हमारा इसी academic section में बायो technology भी हमारा आता है तो friends हम लोग बात करते हैं IIT खडगपूर की IIT खडगपूर the department of biotechnology offers joint mtech PhD program in agriculture biotechnology biotechnology and biochemical engineering ठीक है तो अगर आप लोग IIT खडगपूर से IIT खडगपूर में आप लोग सोरी through gate exam अगर आप लोगों ने अपना gate exam gate biotechnology exam आप ने सोरी अपना qualify किया या gate life sciences आप लोगों ने अपना exam qualify किया है तो आप लोग यहां से जैसे मैंने बताया mtech और PhD program कर सकते हैं और mtech और PhD program IIT खडगपूर आप लोगों को jointly provide कराता है means कि अगर आप लोगों जैसे आप लोग वहाँ पर apply करेंगे तो आप लोगों का mtech और PhD बोथ के लिए apply किया है तो आप लोग अपना mtech करने के बाद भी वहाँ से switch कर सकते हैं और अगर आप लोगों वहाँ पर PhD करना चाते हैं तो आप लोगों का इन अगरी कल्चर बायो टेकनोलोजी एंड बायो केमिकल एंगेरिंग ठीक है नेस्ट हम लोग बात करते हैं इट ओसो ओफर्स BTQ इन बायो टेकनोलोजी थूरू IIT-JE advanced exam ठीक है आप लोग यहाँसे BTQ इन बायो टेकनोलोजी course भी कर सकते हैं बट इसके लिए आप लोगों ये course भी जो Department of Biotechnology IIT Kharagpur का हो आप लोगों को provide कराता है ठीक है, after complete your 12th class ठीक है और 12th class आप लोगों का यहाँ पर Physics, Chemistry और Math से होना चाहिए तब ही आप लोग यहाँ पर eligible हैं Next हम लोग बात करते हैं जैसे कि जैसे मैंने बताए कि B.Tech in Biotechnology The IIT J.E. Advanced exam ठीक है इसके तुरा आप लोग कर सकते हैं And Biochemical Engineering along with PhD programs, ठीक है Next हम लोग बात करते हैं The School of Biosciences BS ठीक है The School of Biosciences यह एक अलग Department है BSB Department का ही ठीक है एक अलग section है The School of Biosciences BS offers MSC Chemical and Molecular Biology along with the PhD programs ठीक है तो यह कुछ यह बायो टेक्नोलोजी के programs थे ठीक है बायो टेक्नोलोजी से लिलेटिड प्रोग्राम्स थे जो Biosciences और Bionic Department आप लोगों को IIT खड़कूर का प्रोवाइड कराता है ठीक है तो आप लोग यहाँ पर अपलाई कर सकते हैं और फरदर अपने सभी जो courses हैं को आप लोग महाँ पर प्रोसीड कर सकते हैं आप लोगों ने अपना गर GATE by Technology exam qualify किया है अगर आप लोगों ने अपना GATE Life Sciences exam qualify किया है तो आप लोग eligible हैं यहाँ पर apply करने के लिए और आप लोगों का अगर GATE score वो आप लोगों का 700 से अबव है तो आप लोगों कोई problem नहीं है आप लोगों का यहाँ पर 100% selection होगा इन सभी courses में जो master course हैं PhD course है और B.Tech in Biotechnology course आप लोग जैसे मने बताया IIT J.E. Advanced exam को crack करने के बाद यहाँ से कर सकते हैं और यहाँ पर integrated M.Tech और PhD course करा जाता है बट आप लोग यहाँ पर restricted नहीं है आप लोग अगर अपना M.Tech course यहाँ से कर लेते हैं और उसके बाद आप लोग यहाँ से अपना PhD course नहीं करना चाहते हैं तो आप लोग फर्दर यहाँ से switch कर सकते हैं आप लोगों को apply जो करना होगा वो M.Tech और PhD दोनों के लिए यहाँ पर करना होगा ठीक है अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं future में भी आप लोगों कैसी वीडियोस प्रोवाइड कराता हूँ तो please friends मेरे चैनल को subscribe करना नह भूले और वीडियोस को जादा से जादा शेयर करें जादा से जादा लाइक करें और आने वाली जो हमारी वीडियो होगी उसमें हम लोग अपने किसी एक और IIT के बारे में बात करेंगे और उस IIT का जो Biosciences और BIO Engineering Department है वो कौन-कौन से BIO Technology के course आप लोगों को प्रोवाइड कराता है या आप लोग महां से कौन से BIO Technology के course कर सकते हैं यह हम अपने उस वीडियो में डिसकस करेंगे so thank you friends, thank you for watching